माँ की दुआ को जन्नत की हवा कहा जाता है। अगर कोई अपने छोटे से फ़ायदे के लिए अपनी माँ को बेच दे तो उसका क्या अंजाम होगा। बुज़ुर्गों से सुना था कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। फिर उन्हीं बुज़ुर्गों ने कौम की माँ को बेच दिया और फिर जो हुआ वो सबके सामने है। Pakistan आज जिन हालात से दो चार है, इसकी बहुत सी सियासी व मुआशी वजूहात हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी वजह का जिक्र नहीं किया जाता, जो दरअसल एक अखलाकी जुर्म था, जिसमें एक नहीं बहुत से इदारे और जमातें मुलव्वस थीं। ये जुर्म था 1965 के सदारती इलेक्शन में कुछ बुजुर्ग सियासतदानों की तरफ से मादर मिल्लत मोहतरमा Fatima Jinnah के साथ किया जाने वाला धोखा। ये धोखा मादर फरोशी के ज़ुमरे में आता है। कौम की माँ के साथ जो कुछ Pakistan के पहले फौजी डिक्टेटर जनरल Ayub Khan ने किया, इसका तो बहुत जिक्र होता है, लेकिन जो कुछ जनरल Ayub Khan की अपोजिशन में शामिल कुछ सियासतदानों ने किया, उस पर बात करने और अल्लाह ताला से इज्तिमाई माफ़ी मांगने की ज़रूरत है, क्योंकि जो कुछ हमने कौम की माँ के साथ उसकी ज़िंदगी में किया, इसका खमियाजा ये कौम आज तक भुगत रही है। 9 जुलाई मोहतरमा Fatima Jinnah का योम वफ़ात है। यही दिन मेरे वालिद Professor Waris Mir का भी योम वफ़ात है। मेरे वालिद अक्सर कहा करते थे कि हमने मादर मिल्लत के साथ अच्छा सलूक नहीं किया। Habib Jalib साहब की ज़बान से भी मैंने कई दफ़ा सुना कि अगर Maulana Bhashani मादर मिल्लत को धोखा ना देते तो शायद Pakistan ना टूटता और आज हालात मुख्तलिफ होते। 1997 में मुझे एक साबिक आईजी हाफिज़ सबाहुद्दीन जामी की किताब पुलिस क्राइम एंड पॉलिटिक्स पढ़ने का मौका मिला, जिसमें उन्होंने मोहतरमा Fatima Jinnah के खिलाफ सदारती इलेक्शन में कराची पुलिस की खुलम खुला मुदाखलत का आंखों देखा हाल लिखा था। वो 1964 में एसपी स्पेशल ब्रांच कराची थे और रोयदाद खान कमिश्नर कराची थे। जामी साहब ने अपनी किताब में लिखा कि किस तरह एक हुकूमती वज़ीर अब्दुल गफ़ार पाशा खुलम खुला जनरल Ayub Khan के लिए वोट खरीदते फिरते थे। उस इलेक्शन में मगरबी और मशरकी Pakistan से अस्सी हज़ार कौंसलरों ने हिस्सा लिया था और तमाम सरकारी इदारे धौंस और धांधली से इन कौंसलरों से Ayub Khan की हमायत हासिल कर रहे थे। जामी साहब की किताब के बाद मैंने मज़ीद मवाद तलाश किया। खान अब्दुल वली खान, नवाब ज़ादा नसरुल्लाह खान और गौस बख्श बिजिंजो ने बहुत सी मालूमात दी।
सबसे ज़्यादा मालूमात सुरैया के एच खुर्शीद के पास थीं, जो कई साल मादर मिल्लत की प्राइवेट सेक्रेटरी रहीं और कराची में इनके साथ ही रहती थीं, लेकिन वो बहुत मोहतात गुफ्तगू करती थीं। इनकी किताब यादों की कहकशां मादर मिल्लत के मुतालिक मालूमात का एक ख़जाना है। इनके खाविंद के एच खुर्शीद का ताल्लुक श्रीनगर से था और वो 1944 में कायदे आज़म के सेक्रेटरी बने। क़याम Pakistan के बाद के एच खुर्शीद कुछ अहम कश्मीरी रहनुमाओं के लिए बानी Pakistan का पैगाम लेकर श्रीनगर गए और वहाँ गिरफ्तार हो गए। इन्हें कायदे आज़म की वफ़ात के बाद रिहा किया गया। मोहतरमा Fatima Jinnah इन्हें अपने बेटे की तरह चाहती थीं। उन्होंने के एच खुर्शीद को आला तालीम के लिए बरतानिया भेजा। वो बार एट ला करके वापस आए तो मादर मिल्लत के साथ कराची में रिहाइश पजीर हुए। यहीं मादर मिल्लत ने इनकी शादी कराई। शादी के बाद मियाँ बीवी मादर मिल्लत के साथ रहने लगे। हुकूमत Pakistan ने न्यूजीलैंड से ताल्लुक़ रखने वाले एक मुसन्निफ़ हेक्टर बोलिथो से बानी Pakistan पर किताब लिखवाई। मादर मिल्लत इस किताब से मुतमईन ना थीं। उन्होंने माई बिरादर के नाम से खुद किताब लिख दी, जिसे हुकूमत Pakistan ने शाया ना होने दिया। सुरैया के एच खुर्शीद की याददाश्तों से पता चलता है कि मादर मिल्लत इस्कंदर मिर्ज़ा और Ayub Khan को सख्त नापसंद करती थीं और ऐसी तकरीबात में जाने से गुरेज करती जहां इन ताकतवर लोगों के आने का खदशा होता। 1964 में जनरल Ayub Khan ने सदारती इलेक्शन का ऐलान किया तो हुक्मरान मुस्लिम लीग कई धड़ों में तकसीम हो चुकी थी। कन्वेंशन मुस्लिम लीग फौजी डिक्टेटर की हिमायत कर रही थी। कौंसल मुस्लिम लीग के रहनुमाओं मुमताज़ दौलताना, सरदार शौकत हयात, ख्वाजा सफदर और चौधरी ज़हूर इलाही ने मादर मिल्लत की हिमायत का फैसला किया। नेशनल अवामी पार्टी के रहनुमा मौलाना अब्दुल हमीद भाशानी, खान अब्दुल वली खान, अवामी मुस्लिम लीग के शेख मुजीबुर रहमान, जमात इस्लामी के मौलाना अबुल आला मौदूदी समेत कई जमातों ने मादर मिल्लत की हिमायत का ऐलान कर दिया। मादर मिल्लत सदारती इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार ना थी, लिहाजा Maulana Bhashani उनके पास कराची आए और उनसे इलेक्शन लड़ने की दरख्वास्त की। Maulana Bhashani को मादर मिल्लत तहरीक Pakistan के ज़माने से जानती थीं, लिहाजा उन्होंने इलेक्शन लड़ने पर आमादगी ज़ाहिर कर दी। मोहतरमा Fatima Jinnah की शख्सियत वफाक की मजबूत अलामत बनकर सामने आई। मुल्क के मशरकी हिस्से में भाशानी और शेख मुजीब उनके पीछे खड़े थे। मगरबी हिस्से में वली खान और गौस बख्श बजिंजो से लेकर खैर बख्श मरी और मौलाना मौदूदी उनके पीछे खड़े थे। के एच खुर्शीद मादर मिल्लत की इलेक्शन मुहिम के इंचार्ज और धमकियों की जद में थे।
जनरल Ayub Khan ने फेयर एंड फ्री इलेक्शन की बजाय खुफिया इदारों और पुलिस के जरिए धांधली और मार धाड़ शुरू कर दी। पंजाब में मादरे मिल्लत के जलसों पर जगह जगह गुंडे छोड़े गए। बलूचिस्तान में मादरे मिल्लत के पोलिंग एजेंटों मीर जाफर खान जमाली और गौस बख्श बिजिंजो को गिरफ्तार कर लिया गया। कुछ मौलवियों ने औरत की हुकूमत के खिलाफ फतवा दिया तो मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी ने मादरे मिल्लत के हक में फतवा दे दिया। मशरकी Pakistan में शेख मुजीबुर रहमान ने मादरे मिल्लत के बड़े बड़े जलसे मुनक़्क़िद कराए, जिनसे जनरल Ayub Khan लरज़ गया। ये वो मौका था जब Maulana Bhashani ने 40 लाख रुपए के इवज़ मादरे मिल्लत मोहतरमा Fatima Jinnah का सौदा कर लिया। इन्होंने Ayub Khan से पैसे लेकर मादरे मिल्लत की इंतखाबी मुहिम को अपने ज़ेरे असर इलाकों में ठंडा कर दिया और 2 जनवरी 1965 को उन्हें वोट भी ना डलवाए। नैप की क़यादत को फ़ौरन Maulana Bhashani की गद्दारी का पता चला। नैप के तीन रहनुमा मियाँ महमूद अली कसूरी, खान अब्दुल वली खान और अरबाब सिकंदर इस मामले की तहकीकात के लिए पहले ढाका और फिर मौलाना के गांव पंज बीबी पहुंच गए और तवील बहस के बाद Maulana Bhashani ने तस्लीम किया कि इन्होंने चू एन लाई की दरख्वास्त पर Ayub Khan की मदद की। बाहवाला दास्तान खानवादा मियाँ महमूद अली कसूरी। शेख मुजीब ने ढाका और चिटागांग में मादरे मिल्लत को जितवा दिया था, लेकिन बाकी इलाकों में भाशानी ने मादरे मिल्लत को हरवा दिया। मादरे मिल्लत मशरकी Pakistan से अक्सरियत हासिल कर लेती और इलेक्शन जीत जाती तो शायद Pakistan ना टूटता। Ayub Khan ने इलेक्शन जीत कर Pakistan को हरवा दिया। इस जुर्म में Pakistan की सिविल व मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी के सबसे बड़े सहूलतकार Maulana Bhashani थे, जिन्होंने कौम की माँ को बेच दिया। जो कौम अपनी माँ को बेच दे वो कभी खैर नहीं पा सकती। इसलिए माजी के इस संगीन जुर्म पर आज हमें मिलकर अल्लाह ताला से इज्तिमाई माफ़ी मांगने की ज़रूरत है।